हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक मेरा नाम है यू और आप देख रहे हो yuvaexplaniner.o होप करता हूँ सब लोग बढ़िया होंगे और अच्छा कर रहे होंगे। और बिगिनिंग आफ्टर द एंड के एक और नए एपिसोड में आप लोगों का बहुत ही बहुत स्वागत है। मैं यहाँ पे एक्सक्यूज नहीं दूंगा कि वीडियो क्यों लेट हो रही है, लेकिन आप लोग थोड़ा इंतजार कर लो, कुछ समय के बाद मैं कंटिन्यू वीडियो लाने लगूंगा। अभी थोड़ा प्रॉब्लम है इसीलिए समझा करो। और रही बात गेम प्ले की, तो जो लोग मुझसे पूछ रहे थे कि आखिरकार ये गेम कौन सा है, उन लोगों को मैं बता दूं कि मैं इस चीज़ को पहले भी बता चुका हूं, इसलिए आखिरी बार मैं बता रहा हूँ। ये गेम 2012 का समुराई थंडर है और इस वक्त ये गेम प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, लेकिन आपको इसके लिए पे करना होगा। अप्रॉक्सीमेटली 15 या फिर 10 डॉलर के अंदर ही में है। तो सारी बकवास को किनारे करते हुए रखते हैं हम manga की दुनिया में एक और कदम। एक सेकेंड रुको रुको, जल्दी से कमेंट बॉक्स में जाओ और हैप्पी बर्थडे टाइप करो, because today it was my birthday. आज के दिन ही मैंने इस घर पे जन्म लिया था। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में जाओ और टाइप करो हैप्पी बर्थडे। और मेरी विश ये है कि जल्दी से तुम लोग मेरे 10,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करा दो, जिसके बाद मैं तुम लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए एक सेपरेटेड वीडियो बनाऊंगा जिसको रोस्ट कहते हैं। हाँ, मैं रोस्टिंग में बहुत ही ज़्यादा अच्छा हूँ, ऐसा मेरे दोस्त कहते हैं, बाकी मुझे मालूम नहीं, बाकी देखा जाएगा। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में जाओ और हैप्पी बर्थडे टाइप कर दो यार। तो सब कुछ तो मैंने बोल ही दिया है, तो अब चालू करते हैं। सीन की स्टार्टिंग होती है और हमें दिखाया जाता है तैसिया, वारिया और एमिली को, जो कि सारे के सारे तीनों लोग एमिली के रिसर्च लेबोरेटरी तक आ गए थे, जो कि एक बेसमेंट में थी। उस लैब में असिस्टेंट होने की वजह से एमिली जाकर उस गेट के ऊपर अपने दोनों हाथों को रखती है, जिसके बाद वो गेट खुल जाता है। जिसके बाद वो सारे के सारे लोग उस लेबोरेटरी के अंदर आ जाते हैं जो कि बेसमेंट में थी। वो सारे लोग सीढ़ी से होकर नीचे को जाने लगते हैं कि तभी टेसिया को कोई स्मेल महसूस होती है। टेसिया अपने हाथ को अपनी नाक के ऊपर रखते हुए बोलती है, आखिर ये बदबू कैसी है? जिसपे एमिली बोलती है, बदबू ये किसी तरीके की बदबू नहीं है, यहाँ पर बहुत सारे मिनरल्स और मटेरियल्स को मेल्ट किया जा रहा है। स्मेल उन्हीं मिनरल्स और मेटल्स की है जिन्हें मेल्ट कर कर यहाँ पर रिफाइन किया जा रहा है। वो लोग वहीं से उतर कर नीचे को जाने लगते हैं कि तभी एक रूम से किसी के चिल्लाने की आवाज आती है। वो पर्सन उसी रूम के अंदर अपने वर्कर के ऊपर चिल्ला रहा था चीजों को सही से अरेंज ना करने की वजह से। एमिली उस पर्सन की आवाज सुनकर बोलती है, ये तो मेरे लवली मास्टर की आवाज है। एमिली ये बोली रही होती है कि तभी उस गेट से जहाँ से मास्टर के चिल्लाने की आवाज आ रही थी, उस गेट से वो वर्कर डर कर बाहर आ जाता है अपने सामान को लेकर। वर्कर के साथ ही वहां पर एक बटलर भी आ जाता है। बटलर वहां पर उन तीनों लोगों को देखकर अपने सर को झुकाते हुए इन तीनों लोगों को ग्रीट करता है। वो बटलर एमिली से बोलता है कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम इतनी जल्दी यहाँ पर आ जाओगी। एमिली बोलती है क्या मास्टर का मूड इस वक्त खराब है? जिसपे बटलर बोलता है कि मुझे लगता है। बटलर बोलता है कि एमिली, जो रिपोर्ट्स तुम इस वक्त यहाँ पर लेकर आई हो, मास्टर गाइडन बहुत समय से इन रिपोर्ट्स का इंतजार कर रहे थे। जिसपे एमिली बोलती है क्या आपको पता है कि आखिरकार ये पेपर है किस चीज के? एमिली ये बोली रही होती है कि तभी वहां पर बड़ी तेजी से मास्टर गाइडन आ जाते हैं। मास्टर गाइडन वहां पर आते साथ ही बिना कुछ बोले एमिली के हाथ में रखी हुई सारे के सारे पेपर्स को चेक करने लगते हैं। एमिली मास्टर गाइडन से पूछती भी है कि आखिरकार चल क्या रहा है, लेकिन मास्टर गाइडन पूरी तरीके से एमिली को इग्नोर करते हुए अपनी रिपोर्ट्स को चेक करना जारी रखते हैं। आखिर में जाकर मास्टर गाइडन वहां पर एमिली के हाथ में रखी सारी के सारी रिपोर्ट्स को चेक कर लेते हैं, लेकिन उनके फेशियल एक्सप्रेशंस को देखकर लग रहा था कि वो बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंटेड है। उनको देखकर लग रहा था कि जिस चीज को वो ढूंढ रहे थे वो चीज अभी उनको मिली नहीं है। मास्टर गाइडन वहां पर वारिया को देखकर बोलते हैं कि मैंने काउंसिल से मिलने के लिए एक फॉर्मल रिक्वेस्ट सेंड की थी, लेकिन आप यहाँ पर पहले ही आ चुके हैं, इसलिए आपको मेरे साथ आना होगा। जिस पे वारिया बोलती है तो मुझे कहाँ चलना है?
जिसपे मास्टर गाइडन बोलते हैं कि हमें बीच ग्लैड के नॉर्दर्न बॉर्डर के ईस्टर्न कॉस्ट पे जाना है। और यहीं से सीन चेंज होकर थोड़ी देर बाद पर आता है, जहाँ पर हमें घोड़ों की चलने की आवाज़ सुनाई पड़ती है। वहीं पर हमें वारिया और टैसिया को दिखाया जाता है, जो दोनों लोग एक ही घोड़े पे थे। टैसिया अपने मन के अंदर बोलती है, आखिरकार कौन सी ऐसी चीज़ है जिसे मास्टर गाइडन को भी इतना ज़्यादा जल्दी करने पर मजबूर कर दिया? टैसिया अपने मन के अंदर ये सोच ही रही होती है कि तभी सामने से मास्टर गाइडन की आवाज़ आती है, हम लोग अपनी डेस्टिनेशन तक पहुँच चुके हैं, इसलिए अलर्ट हो जाओ। मास्टर गाइडन के बोलने के थोड़ी देर बाद उनके लोगों के सारे के सारे घोड़े एक क्लिफ पर जाकर रुक जाते हैं और अपने सामने का सीन देखकर टैसिया की आँखें खड़ी हो जाती हैं। जैसे टैसिया हैरान होकर बोलती है, क्या ये डाइसिथियस है? और वहीं पर हमें दिखाया जाता है एक टूटी फूटी शिप को, जो कि वहाँ पर उस समुद्र के किनारे पर आकर रुकी थी। जिन लोगों को नहीं पता कि आखिरकार ये डाइसिथियस क्या है, उन लोगों को मैं बता दूँ कि डाइसिथियस एक शिप का नाम है। इसके ऊपर इस वक्त मास्टर गाइडन वर्क कर रहे हैं और इस चीज़ का ब्लूप्रिंट आर्थर ने दिया था मास्टर गाइडन को। पिछले सीजन आप लोगों ने देखे या पढ़े होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि मैं किस चीज़ की यहाँ पर बात कर रहा हूँ। तो अपनी स्टोरी पर आते हैं, वो सारे के सारे लोग क्लिफ से नीचे उतरकर उस शिप के पास आकर खड़े हो जाते हैं और यहाँ पर हमें दिखाया जाता है उस शिप के फ्रंट का सीन। टैसिया उस शिप को देखकर बोलती है, तो ये शिप डाइसिथियस नहीं है। जिसपे मास्टर गाइडन बोलते हैं, ये उससे भी बुरा है। ये बोलकर मास्टर गाइडन वहाँ से जाने लगते हैं। टैसिया उनसे पूछती है कि आखिरकार उनके कहने का मतलब क्या है, लेकिन मास्टर गाइडन पूरी तरीके से टैसिया के सवालों को इग्नोर करते हुए बोलते हैं, जल्दी से चलो। अपने आप को इस तरीके से इग्नोर होता देख टैसिया मुंह बनाते हुए अपने मन के अंदर बोलती है कि आखिरकार ये मेरे किसी भी सवालों का जवाब देंगे भी। ये बोलने के बाद वो सारे के सारे लोग उस शिप के करीब आ जाते हैं। वो शिप बहुत ही ज्यादा बुरी तरीके से डैमेज थी। टैसिया शिप के डैमेज को देखकर बोलती है कि ये किसी बीस्ट के बाइट करने का निशान है, जिसपे एमिली बोलती है कि इमेजिन कर कर देखो कि आखिरकार वो मॉन्स्टर कितना ज्यादा बड़ा होगा जिसने इस शिप के इतने बड़े हिस्से को अपने मुंह के अंदर भर लिया। और यहीं से सीन चेंज होकर शिप के अंदर टैसिया पर आता है। टैसिया अपने मन के अंदर बोलती है, अगर जो ये चीज़ डाइसिथियस नहीं है तो आखिरकार ये चीज़ है क्या? और तो और गाइडन के अलावा इस चीज़ को और कौन बिल्ड कर सकता है? और आखिरकार ये समुद्र के अंदर आई कब? और आखिरकार इस शिप के ऊपर जो लोग थे वो कहाँ गए? सोचते हुए टैसिया की नजर अपने साइड पर जाती है। टैसिया देखती है कि वहां पर वारिया है जो कि शेल्फ्स के अंदर कुछ ढूंढ रही है। टैसिया वारिया को बुलाती है। वारिया बोलती है, यहाँ पर रखी हर चीजों को डिस्ट्रॉय कर दिया गया है, किसी ने बहुत ही ज्यादा चालाकी से यहाँ के सबूतों को मिटाया है जिससे किसी को पता ना चले कि आखिरकार इस शिप का ओरिजिन क्या है, आखिरकार ये शिप आई कहाँ से है। जिसपे टैसिया बोलती है कि देखकर लग रहा है कि जो लोग इस शिप के ऊपर थे वो लोग नहीं चाहते थे कि कोई भी जाने कि आखिरकार वो लोग है कौन। टैसिया ये बोली रही होती है कि तभी वहां पर एमिली आते हुए बोलती है कि मैं सोच रही हूँ कि क्या मास्टर का प्लान लीक हो गया। ऐसा हो सकता है कि किसी तरीके से मास्टर के राइवल्स के हाथों के अंदर डाइसेथियस का ब्लूप्रिंट लग गया हो, जिसके बाद उन लोगों ने उस ब्लूप्रिंट को यूज कर कर इस शिप को बनाया है। एमिली ये बोली रही होती है कि तभी पीछे से मास्टर गाइडन की आवाज आती है। मास्टर गाइडन बोलते हैं कि ये नामुमकिन है, ऐसा हो ही नहीं सकता अंटिल तब तक जब तक शिप को ओशन में भेजे हुए एक हफ्ता ना हो जाए। इसके बारे में मुझे नहीं पता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि कोई एडवेंचरर इस शिप को यहाँ पर लेकर आए हैं। ये समुद्री तूफान की वजह से मुड़कर यहाँ पर आई है।
और ऐसा होना नामुमकिन है कि हमारा ब्लूप्रिंट हमारे एम्पायर ही से बाहर लीक हो जाए। जिस पे एमिली बोलती है, लेकिन इस शिप के ऊपर के क्रू मेंबर्स का क्या? क्या वो सारे के सारे मर गए या फिर वो सारे के सारे भाग गए? जिस पे मास्टर गाइडन बोलते हैं, नहीं, यहाँ पर कोई ना कोई तो रुका था। मास्टर गाइडन वहाँ पर ज़मीन पर बैठते हुए बोलते हैं कि यहाँ पर कोई भी तरीके का, किसी भी तरीके का एविडेंस नहीं बचा। इस शिप के ऊपर जो क्रू था वो नहीं चाहता था कि कोई भी जाने कि वो लोग कौन है और वो लोग इस शिप के ऊपर क्या लेकर जा रहे थे। मास्टर गाइडन ये बोल ही रहे होते हैं कि तभी पीछे से वारिया की आवाज़ आती है। अरे बोलती है कि मैंने इस शिप को जब पहली बार देखा था तभी से मुझे शक था, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप इस चीज़ को कंफर्म करें। जिसमें मास्टर गाइडन उस शिप के ऊपर बनाई हुई रिपोर्ट्स को अपने बटलर से लेते हुए कहते हैं, इन रिपोर्ट्स को रीड करने के बाद जो मैं सोच रहा हूँ, मैं चाहता हूँ वो कभी सही ना हो, लेकिन अगर जो मैं सही में बताऊं तो मुझे नहीं लगता कि मैं जो सोच रहा हूं वो चीज़ गलत है। मास्टर गाइडन बोलते हैं कि शिप के ऊपर बचा खुचा हर चीज़ को एग्जामिन करने के बाद मुझे लगता है कि ये शिप ना दाइसेथियस है और ना इसके ऊपर कोई दाइसेथन से था। मास्टर गाइडन की बात सुनकर एमिली घबरा जाती है। एमिली कांपती हुई आवाज़ में बोलती है, मास्टर आपके कहने का मतलब क्या? मास्टर गाइडन बोलते हैं, हाँ मेरे कहने का मतलब वही है और ये फैक्ट है कि ये चीज़ पूरी तरीके से इस वॉर के फंडामेंटल डायनेमिक को चेंज कर कर रख सकती है। जिस पे टैसिया पूछती है कि आपके युद्ध कहने का मतलब। टैसिया के ये बोलने के बाद वहाँ पर पूरी तरीके से सन्नाटा छा जाता है। वारिया तो अपने आप को संभाल लेती है, लेकिन एमिली पूरी तरीके से सहम जाती है। मास्टर गाइडन बोलते हैं, हाँ प्रिंसेस आपका शक सही है, अलासरा के पास ऐसी एबिलिटी है कि वो इस तरीके की शिप को बिल्ड कर पाए और अगर जो ऐसा है तो वो अपनी पूरी की पूरी बटालियन को लेकर ओशन की तरफ से भी आ सकते हैं। और यहीं से सीन चेंज होकर फ्लाइंग कासल पर आता है, जहां पर हमें ग्रैंडफादर को दिखाया जाता है जो वहां पर एक प्रोजेक्टर के सामने बैठे हुए होते हैं। ग्रैंडफादर उस प्रोजेक्टर के ऊपर फ्लिक करते हुए इस प्रोजेक्टर को बंद कर देते हैं। इसके बाद ग्रैंडफादर लंबी सी सांस छोड़ते हुए अपने मन के अंदर बोलते हैं, चीजें इतनी ज्यादा तेजी से बढ़ रही हैं कि हम अपने आप को प्रिपेयर ही नहीं कर पा रहे हैं, या फिर यह भी हो सकता है कि हम रूलर्स स्टार्टिंग से प्रिपेयर ही नहीं थे। और यहीं से सीन चेंज होकर काउंसिल रूम पर आता है, जहां पर हमें किसी के हाथ के पटकने की आवाज सुनाई पड़ती है। वो कोई और नहीं ह्यूमन एम्पायर के एम्परर थे। एम्परर बोलता है, डैम इट गाइडन, क्या तुम इसके बारे में पूरी तरीके से श्योर हो? मास्टर गाइडन बोलते हैं कि हिज मैजेस्टी, जैसा कि मैंने पहले कहा था कि मैं इसके बारे में पक्की तौर से नहीं कह सकता कि वो शिप अलासरिया से है, लेकिन मैं इसके बारे में श्योर हूँ कि वो शिप दाइसेथस नहीं है। मास्टर गाइडन की बात सुनकर एम्प्रेस एम्परर को दिलासा देते हुए बोलती है, गाइडन आखिरकार तुम इसके बारे में इतना ज्यादा श्योर क्यों हो? जिसपे मास्टर गाइडन बोलते हैं कि दाइसेथियस कुछ ऐसी चीज है जिसके ऊपर प्राउड किया जा सकता है, इसलिए मैं चाहता था कि लोग जाने कि ये चीज मेरी क्रिएशन है, इसी वजह से मैंने दाइसेथियस के ऊपर छोटी छोटी जगहों पर अपने सिग्नेचर्स छोड़े थे, लेकिन ऐसा कोई भी तरीके का निशान उस शिप के ऊपर है ही नहीं, और तो और उस शिप का फॉर्म किसी अलग ही तरीके के मटेरियल से बनाया गया है। गाइडन की बात सुनकर एम्परर बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं। वो अपने सीट के ऊपर खड़े होकर चिल्लाना चालू कर देते हैं, जिसपे ग्रैंडफादर एम्परर को अपने आप को शांत करने के लिए बोलते हैं, यहाँ पर मैं अपना टैलेंट दिखाऊंगा, ध्यान से सुनना। एम्परर बोलते हैं, शांत हो जाओ, क्या तुमने सुना नहीं कि आखिरकार गाइडन क्या है क्या रहा है? अगर जो तुम चाहते हो कि मैं शांत हो जाऊं तो मुझे माफ कर देना। ये जानने के बाद मैं शांत नहीं रह सकता कि हमारे एनिमीज के पास खुद की अपनी एक बैटलशिप है। वो अब पूरी तरीके से सक्षम है कि वो अपने हजारों सैनिक समुद्र के जरिए डायसेथन में भेज सके। क्या उन बीस्ट ग्लैड के डंजन के अंदर हरामखोर बीस्टों के साथ डील करना कम था, जो अब हमारे सर पर एक और नई आफत आकर पड़ी है। पर इसी तरीके से वहां पर चिल्ला रहे होते हैं कि तभी वहां पर एल्डर बोलता है बहुत हुआ। एल्डर की आवाज को सुनकर एम्परर वहीं पर शांत हो जाता है। और मैं भी यहाँ पर अपनी एक्टिंग को बंद कर रहा हूँ क्योंकि मेरा इस तरीके से बात करने की वजह से गला दर्द करने लगा है। एल्डर बोलता है वारिया तुम इस मैटर के बारे में क्या कहना चाहोगी? जिसपे वारिया बोलती है कि वेल मैं डायसेथस के कंस्ट्रक्शन के बारे में तो कुछ नहीं जानती, लेकिन मैं वहाँ के आर्टिफैक्ट्स के साथ एग्री करती हूँ। वहाँ के सारे सबूत गायब हैं जो कि खुद इस चीज को कंफर्म करने के लिए काफी है। इस पे एम्प्रेस बोलती है कि ऐसा भी तो हो सकता है कि ये किसी तरीके का ट्रैप हो अलास्ट्रिया के द्वारा, ऐसा भी तो हो सकता है कि वो हमारे ट्रुप्स को तोड़ना चाहते हैं। जिसपे एल्डर बोलता है कि अगर जो अलास्ट्रिया का गोल्ड हमारे ट्रुप्स को डिवाइड करना होता तो ये ज्यादा सेंसेबल होता कि वो लोग अपनी शिप को वेस्टर्न कॉस्ट के अंदर छोड़ते। इस तरीके से वो लोग हम लोगों को सोचने पे मजबूर कर देते कि वो लोग अटैक करने वाले हैं। टैसिया की मदर बोलती है और तो और ओशन के टाइड इतनी जल्दी जल्दी चेंज हो रहे हैं, ये मिरेकल है कि हम लोग उस शिप को पहले ही ढूंढ पाए। और यहीं पर हमारे इस एपिसोड की एंडिंग होती है। होप करता हूँ आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी, और अगर जो जनरली आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आए है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करकर वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर कर दो अपने चार दोस्तों के अंदर, और कमेंट में जाकर हैप्पी बर्थडे जरूर लिखते हुए आना क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है। तो नेक्स्ट एपिसोड के साथ होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए खाते पीते रहे, खुश रहे, अपने और अपने प्यारों का ख्याल रखें। राधे राधे।